नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं सुरीली आवाज़ के जादूगर, melody king, Indian playback singer Mohammad Aziz साहब और बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक महेंद्र कपूर साहब का। और दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे बेहतरीन गीत के बारे में बात करने वाले हैं जिस गीत को मोहम्मद अजीज साहब ने राजस्थानी में गाया था, तो उसी गीत को ही एक अलग ही अंदाज में महेंद्र कपूर साहब ने भोजपुरी में अपनी आवाज़ दिया था। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को उन्नीस सौ चौरासी की फिल्म भैया दूज तो याद ही होगा, और इस फिल्म में गीत थी, गीत के बोल हैं डोलिया उठा के, और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में महेंद्र कपूर साहब ने अपनी आवाज़ दिया था और इस फिल्म का संगीत चित्रगुप्त साहब ने दिया। लेकिन दोस्तों, इसी फिल्म को ही डब करके जब राजस्थानी में बनाया गया तो इसी गीत को ही मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दिया था और फिल्म का नाम है भाई दूज और गीत के बोल हैं बननी रे गाला पे लाली, और इस गीत को बहुत ही अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दिया था और इस फिल्म का संगीत भी चित्रगुप्त साहब ने ही दिया था और लिरिक्स पंडित दिवाकर साहब ने दिया। जी हाँ दोस्तों, जो भोजपुरी में बना वो उन्नीस सौ चौरासी में रिलीज़ हुई और राजस्थानी में बनी वो उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज़ हुई, लेकिन उसी गीत को ही अलग-अलग अंदाज में इन दोनों सिंगरों ने अपनी आवाज़ दी है। तो आइए पहले हम लोग ये गीत जो है वो महेंद्र कपूर साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में सुनते हैं।
डोलिया उठा के कांधे चल ले कहरवा।
तो आइए दोस्तों, अब यही गीत मोहम्मद अजीज साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में सुनते हैं।
हुई रे पराई लाडो चल रे ससरिए।
तो यही गीत है दोस्तों जिसे मोहम्मद अजीज साहब ने राजस्थानी में अपनी आवाज़ दिया था और इसी गीत को ही भोजपुरी में महेंद्र कपूर साहब ने अपनी आवाज़ दिया था। और इस गीत के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इस गीत को मोहम्मद अजीज साहब ने राजस्थानी में अपनी आवाज़ दिया था और महेंद्र कपूर साहब ने भोजपुरी में अपनी आवाज़ दिया था। और धुन वही है दोस्तों, बस इसकी लिरिक्स जो है वो अलग है, बाकी धुन वही है और वही संगीतकार है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म का संगीत चित्रगुप्त साहब ने दिया है और चित्रगुप्त साहब के संगीत में तो महेंद्र कपूर साहब ने बहुत सारे गीत गाए हैं। इसके साथ ही मोहम्मद अजीज साहब ने भी कई ऐसे फिल्में हैं जिनमें अपनी आवाज़ दी हैं और इसके बारे में हम लोग वीडियो बना चुके हैं। अगर आप मोहम्मद अजीज़ साहब और चित्रगुप्त साहब के वीडियो देखना चाहेंगे तो आप हिंदी में सर्च कीजिएगा मोहम्मद अजीज़ और चित्रगुप्त, तो वीडियो जो मैं बनाया हूँ वो आ जाएगा। और बात करें मोहम्मद अजीज़ साहब और महेंद्र कपूर साहब की, तो दोस्तों इनकी जोड़ी ने 80 और 90 के दशक में कई ऐसे फिल्में हैं जिनमें काम किए हैं और बॉलीवुड को एक से एक हिट गीत दिए हैं। तो आइए मैं आप लोगों को इनकी जोड़ी के कुछ हिट गीत हैं इसके बारे में जानकारी दे देता हूँ। वैसे देखा जाए तो मोहम्मद अजीज साहब ने महेंद्र कपूर साहब के साथ पहली बार 1986 में आई फिल्म अमृत और गीत के बोल हैं सराफत अली को सराफत ने मारा। ये गीत आप लोगों ने सुने ही होंगे, काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज़ साहब, महेंद्र कपूर जी, जसपाल सिंह जी और कविता कृष्णमूर्ति जी की जोड़ी ने अपनी आवाज़ दी और इस फिल्म का संगीत लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने दिया था। और इस फिल्म के साथ ही दोस्तों इनकी जोड़ी ने और ऐसे कई फिल्में हैं जिनमें काम किए हैं। इस फिल्म के बाद सन उन्नीस सौ सतासी में आई फिल्म गोरा और उन्नीस सौ सतासी में ही आई फिल्म सीतापुर की गीता। इन दोनों फिल्मों में ही मोहम्मद अजीज़ साहब और महेंद्र कपूर साहब की जोड़ी ने एक साथ काम किया, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया और आज भी पसंद कर रहे हैं। और इस फिल्म के बाद सन उन्नीस सौ नवासी में आई फिल्म जंगबाज और गीत के बोल हैं जंगबाज आ गया। इस फिल्म का टाइटल सॉन्ग मोहम्मद अजीज साहब और महेंद्र कपूर साहब की जोड़ी ने ही अपनी आवाज़ दी और इस फिल्म का संगीत रविंद्र जैन साहब ने दिया था और लिरिक्स भी रविंद्र जैन साहब ने ही दिया था। और इन फिल्मों के साथ ही दोस्तों और ऐसे कई फिल्में हैं जिनको मोहम्मद अजीज़ साहब ने भी अपनी आवाज़ दी है और महेंद्र कपूर साहब ने भी अपनी आवाज़ दी है। तो ऐसे वीडियो मैं आप लोगों के लिए अक्सर लाता ही रहता हूँ। तो आज आप लोगों को ये गीत जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इस गीत को मोहम्मद अजीज़ साहब ने राजस्थानी में अपनी आवाज़ दिया था और इसी गीत को ही भोजपुरी में महेंद्र कपूर साहब ने अपनी आवाज़ दिया था। तो दोस्तों आप लोगों को ये जानकारी जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे पूरा उम्मीद है ये जानकारी जो है वो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।